हेलो फ्रेंट्स मेरा नाम है जयकुमार और आप देख रहे हैं लॉर्ण टेक्षाल वित एके यूटूब चैनल आज के इस वीडियो में हम रिंग फ्रेम में यूज होने वाले कुछ महतपूर पार्ट के बारे में डिसकस करेंगे और जो लोग वीडियो को देख लेते हैं तथा चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं उनसे एक रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें तथा कुछ डाउट या कन्फूजन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें तो चलिए सुरू करते हैं आज का ये वीडियो मेन पार्ट आफ रिंग फ्रेम फ्रेंट्स इस फिगर की सहायता से रिंग फ्रेम में यूज होने वाले कुछ महतफूर पार्ट के बारे में दिखाया गया है जिनमें सबसे पहले बॉबिन होल्डर तथा रोविंग गाइड आते हैं फ्रेंट्स इस फिगर में रोविंग बॉबिन होल्डर को दिखाया गया है यह होल्डर रोविंग बॉबिन को होल्ड करके रखता है जिससे रोविंग बॉबिन लटका हुआ रहता है फ्रेंट्स इस फिगर की सहायता से ट्रंपेड ड्राफ्टिंग सिस्टम तथा सक्षन ट सीधी डारेक्शन में फीड हो सके यह सक्षन ट्यूब है जो यान ब्रेक होने पर फाइबर को अपने अंदर खीच लेता है जिससे इसमें लैपिंग नहीं होती और मसीन का वियर एंड टियर कम हो जाता है फ्रेंट्स मीडिल रोलर पे यह एपरेंट लगी हुई है यह बॉट जिससे की फाइबर एक सीधी डारेक्शन में आगे बढ़ सके और सपरेट ना हो फायले न फ्रेंट्स यस फिगर की शहायता से लैपिट बलून कंत्रोल रिंक को दिखाया Argentina दूसरे बलून कंट्रोल रिंग का मुख्यकारिया है कि जब हाई स्पीड में यान प्रिड्यूस होता है तो यान में इस प्रकार से बलून बनता है जिसको कंट्रोल करने के लिए बलून कंट्रोल रिंग का यूज किया जाता है यदि हम बलून कंट्रोल रिंग का यूज ना करें तो यान ब्रेकेज बढ़ जाएगा यान ब्रेकेज को कम करने के लिए हम बलून कंट्रोल रिंग का यूज करते हैं फ्रेंट्स इसी फिगर में रिंग और रिंग ट्रेवलर को भी दिखाया गया है आई होप कि आज का ये वीडियो आप लोग पसंद आया होगा यदि वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें तथा चैनल को सब्सक्राइब करें यदि आपका कोई डाउट या कोई कनभ्यूजन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं